फ्रेंड्स कैसे आप सब आई होग कि आप सब ठीक होंगे आपका अपने यट्वीब चैनल रूपा सोनु मलिक रूपा सोनु में स्वागत है तो जैसे कि फ्रेंड्स आपको थमनेल देखकर ये तो पता चली गया होगा कि आज वीडियो मैंने किस चीज के उपर बनाई है तो इसके के पर सबस्क्रप कर सकते हैं तो चली आपको देखकर कर सकते हैं तो चलिए आप अपको देखकर दरने कि वीडियो बना लेती हूं जिसमें आपको पार्लर जाने की कोई जरूरत नहीं है आप घर पर ही अच्छे से स्क्रप कर सकते हैं तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ उसके लिए हमें किन-किन चीजों की जरूरत पड़ेगी यह देखे इसके लिए फ्रेंट्स हमने एक बावल में यह एक चम्मच सहट डालिया है और अब जो है हम इसमें एक चम्मच चीनी आड़ करेंगे अब इनको जो हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे रेखे अच्छे से mix करने के पाद जो है हमने इसमें थोड़ा सा सैद और mix कर लिया है हमें सैद जो है थोड़ा ज्याता लेना एक चम्मत से तो चलिए फ्रेंट्स अब scrub करना start करते हैं पहले हम इसको अपनी चारे पर अच्छी सी लगा लेती हैं जो हमने इस तरह से मसाज करना है अपनी चारे पर अच्छी से लगा लिया है जो हमें साज करना है चलिए हम आपको बताती हमें इस तरह से हलके आतों से इसकी मसाज करनी है यह बहुत हलके आतों से करनी है ताइट नहीं करनी है देखें आप सारे स्टाइब द्यान से देखें कि किस तरह से काँ पर मसाज करनी है और अगर आपने सायद कम मिक्स किया हो और आपका यह मसाज करने में थोड़ा टाइट सा मैसू सो रहा हो तो आप इसमें जो है थोड़ा पानी भी एड़ कर सकते हैं या फिर अपनी हाथो पर पानी लेकर इस तरह से मसाज कर सकते हैं लेकिन मेरी ऐसे ही अच्छे से मसाज हो रही है क्योंकि मैंने सायद थोड़ा ज्यादा मिक्स किया है कर दो कि यह देखे फ्रेंड्स आपको इस तरह से स्क्रब करने के लिए कहीं पर भी जाने की ज़रूरत रही है आप घर पर इस तरह से बहुत ही आसानी से स्क्रब कर सकते हैं और यह सारी गर पर ही आसानी से मिलने वाली चीजे ऐँ और यह देखे फ्रेंड्स मैंने इसकी मसाज तो अच्छे से मपाइद भी इसको पान्च मिनट के लिए ऐसे रहने दूंगी और फिर App-a- viennentร coch dial साफ कर लूँए यह देखें फ्रेंट्स पांच मिंट के पाद मैंने अपने फेस को अच्छे से साफ कर लिया है और यह देखें आप खुद ही देख सकते हैं इससे क्या है चैरे पर प्लो भी आता है यह बहुत अच्छा इसक्रव है आप जरू ट्राइक करना अगर आपको मे मेरी चैनल पर नहीं है तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना तो चलिए फ्रेंड्स अगली वीडियो में जो है कल मिलते हैं बाइ फ्रेंड्स